Hello friends, welcome to my channel Ayurveda the base of life. दोस्तों, आज के समय में modern lifestyle, junk food, stress और फिजिकल एक्टिविटी कम होने के कारण लोगों में बीमारियां, खासकर हृदय से संबंधित बीमारियां बहुत बढ़ गई हैं। आज हम एक ऐसे पेड़ के बारे में, उसके औषधीय गुणों के बारे में बात करेंगे जो आप, आपके Heart को प्रोटेक्ट करने का काम करता है और हृदय से संबंधित समस्याओं को दूर करता है। टर्मिनेलिया अर्जुन या अर्जुन भारत में आसानी से मिलने वाला औषधीय पौधा है। इसे कई बीमारियों में इलाज के लिए आयुर्वेद में इस्तेमाल किया जाता है। अर्जुन की छाल में कार्डियो प्रोटेक्टिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं। यह Heart को मजबूत करने का काम करता है, इसलिए इसका इस्तेमाल मुख्य रूप से हृदय से संबंधित रोगों में किया जाता है। इसके अलावा अर्जुन की छाल शुगर कंट्रोल करने में भी बहुत इफ़ेक्टिव है। शुगर कंट्रोल करने के लिए इसका उपयोग दूसरी मेडिसिन्स के साथ में किया जाता है। अर्जुन की छाल Heart की मांसपेशियों को मजबूत करती है और हृदय के द्वारा खून को पूरे शरीर में पहुंचाने की क्षमता में वृद्धि करती है। इसके सेवन से हार्ट अटैक का खतरा दूर होता है। रोज अर्जुन छाल काढ़े के रूप में या चीरपाक विधि से बनाकर लेने से यह हृदय की सूजन और ब्लॉकेज को दूर करता है और अगर ये समस्या नहीं है तो ये आप में कभी होने नहीं देगा। यह हमारे शरीर में बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कंट्रोल करता है, उसे कम करता है, क्योंकि अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया तो यह धमनियों में इकट्ठा होकर के रुकावट पैदा कर सकता है। और कोलेस्ट्रॉल दो तरह का होता है, एक गुड कोलेस्ट्रॉल और एक बैड कोलेस्ट्रॉल, एचडीएल और एलडीएल। ये गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है जो आपके Heart को प्रोटेक्ट करता है और बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। दूसरा प्रमुख कारण हृदय से संबंधित बीमारियों का है ब्लड प्रेशर का बढ़ना। ज़्यादा बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर अक्सर स्ट्रोक, हार्ट अटैक और किडनी डैमेज का कारण बनता है। अर्जुन की छाल बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को कम करने का काम करती है। अर्जुन की छाल एनर्जी लेवल को बहुत बढ़ा देती है। एक रिसर्च के अकॉर्डिंग अगर अर्जुन छाल अश्वगंधा के साथ में दो हफ्ते तक लगातार लिया जाए तो यह आपके शरीर में ऑक्सीजन की क्षमता 4.9% तक बढ़ा देता है। ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल करने के लिए हम इसे जामुन की गुठली के पाउडर के साथ में रोज रात में सोते समय लेते हैं तो ये शुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम करता है। इसके अलावा अलग-अलग बीमारियों में ये बहुत फ़ायदेमंद है। जैसे अगर आप में कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है उसको कम करना है या आपके आर्टरीज़ में ब्लॉकेज है उसे ठीक करना है, तो इसके लिए आप इसका काढ़ा बनाकर इसका इस्तेमाल करिए। इसकी काढ़ा बनाना कैसे है वो आपको मैं बताती हूँ। इसके लिए आप तीन ग्राम तक अर्जुन छाल लेकर उसे एक ग्लास पानी में पका लीजिए। जब वो पककर आधा ग्लास रह जाए तो उसे छान लीजिए और उसे गुनगुना ही आप पी लीजिए। अगर आपको ये कड़वा लग रहा है या इसका स्वाद ख़राब लग रहा है तो आप इसमें थोड़ी मिश्री या गुड़ मिलाकर ले सकते हैं। दूसरी विधि है जो आयुर्वेद में बताई गई है, क्षीर पाक विधि। ये हृदय के पोषण के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसके लिए आपको इसे बनाना कैसे है, एक कप दूध और एक कप पानी लेकर उसे गर्म कर लीजिए। इसमें तीन ग्राम अर्जुन छाल मिला लीजिए। उसे पकाकर जब वो एक कप रह जाए, उसका पानी पूरा जल जाए और वो एक कप बचे, तब उसे छान लीजिए और उसमें मिश्री मिलाकर उसे पी लीजिए। ये भी आप सुबह शाम ले सकते हैं। ये Heart को पोषण देता है और आपको हार्ट अटैक के खतरे से बचाता है। इसके लिए आप गाय का दूध लें, देशी गाय का दूध अगर मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है। इसी तरह काढ़ा बनाकर आप अल्सर में भी उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको अल्सर की समस्या है तो उसमें भी आप इसे ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप अर्जुन छाल को या अर्जुन की एक छोटे टुकड़े लकड़ी को लेकर तीन से चार घंटे पानी में भिगा कर रखिए और उसे पकाकर एक ग्लास पानी में आधा ग्लास रहने तक उसका सेवन करिए। लेकिन ये काढ़ा अगर आप अल्सर में ले रहे हैं तो इसे गर्म नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके मुंह में छाले हो गए हैं तो अर्जुन की छाल का पाउडर कोकोनट ऑयल में मिक्स करके अगर आप लगा लीजिए तो ये तुरंत आराम देने वाला है। सफ़ेद बालों की समस्या में भी बहुत फ़ायदेमंद है। अर्जुन की छाल के पाउडर को मेहंदी के साथ मिलाकर लगाने से धीरे-धीरे सफ़ेद बालों को काला करने का काम करता है। अगर आप अर्जुन छाल का काढ़ा लगातार एक महीने तक लेते हैं तो ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता ही है और साथ में आपके शरीर से फैट को भी घटाता है, आपका मोटापा दूर करता है। तो अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं, आप अपने Heart को प्यार से संभाल कर रखना चाहते हैं तो अर्जुन छाल का सेवन आप ज़रूर करें। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो हमारे चैनल को SBSCRIBE करिए, वीडियो को लाइक करिए और लोगों के साथ SHARE करिए। धन्यवाद।